Hello students and welcome to this new lecture where we will see our chapter number 5 of uh, social sciences, Indians heritage of science and technology. तो अब आज जो हम बात करने वाले हैं वो हम साइंस और टेक्नोलॉजी की बात करने वाले हैं। हमारे हेरिटेज में, हेरिटेज मतलब बहुत ही एंशिएंट समय में इंडिया में क्या साइंस और टेक्नोलॉजी में बढ़ावा आया था उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। कौन सी डिस्कवरीज हुई थी, इन्वेंशंस हुई थी साइंस और टेक्नोलॉजी में। तो भाई चलिए शुरू करते हैं ये chapter number five, let us start. भाई साइंस और टेक्नोलॉजी में जितनी भी डिस्कवरीज और इन्वेंशंस हुई हैं, ठीक है, उससे हमारी सारी कंट्रीज, हमारे वर्ल्ड में जितने भी कंट्रीज हैं वो एक दूसरे से नजदीक आई हैं। The world has become a global village. सारे नेशंस के बीच में जो कोऑपरेशन की हम बात करें, ठीक है, साइंस के लिए, टेक्नोलॉजी के लिए, तो एक बढ़िया एटीट्यूड बन गया है एक साथ काम करने का, को एग्जिस्ट करने का। को एग्जिस्ट करने का मतलब एक साथ रहने का, ठीक है, और वर्ल्ड पीस के लिए। तो हर एक कंट्री साइंस और टेक्नोलॉजी में जो आगे बढ़ चुकी हैं, जो आगे बढ़ना चाहती है, जो आगे बढ़ रही हैं, ठीक है, वो सारी कंट्रीज एकजुट होके साइंस और टेक्नोलॉजी का फायदा उठा रही हैं और एक साथ रह रही हैं, वर्ल्ड पीस मेंटेन रख रही हैं। साइंस का मतलब सिस्टमैटिक नॉलेज, सिस्टमैटिक नॉलेज और टेक्नोलॉजी का मतलब वही सिस्टमैटिक नॉलेज का प्रैक्टिकल यूज, ठीक है। तो साइंस हम बात करें तो ऐसा हम अगर हमारी भाषा में ही बोल दे तो उसको थियरी बोलते हैं। साइंस जो है वो थियरी है और टेक्नोलॉजी है वो प्रैक्टिकल है। तो साइंस मीन्स सिस्टमैटिक नॉलेज और technology means the practical utility of systematic knowledge. तो वो सिस्टमैटिक नॉलेज का प्रैक्टिकल यूज, उसको हम टेक्नोलॉजी बोलते हैं। दोनों अलग भले ही शब्द हैं, एक दूसरे से लिंक्ड हैं। चलिए हम बात करते हैं एंशिएंट हेरिटेज की जो हमारे इंडिया में था साइंस और टेक्नोलॉजी के फील्ड में। इंडिया के साधु संत, ठीक है, उन्होंने साइंस का एक बहुत ही अमूल्य हेरिटेज पूरे वर्ल्ड को दिया है, ठीक है। मेटलर्जी, केमिस्ट्री, मेडिसिन का science, surgery, mathematics, astronomy, astrology, वास्तुशास्त्र, फिजिक्स, भाई ये सारी फील्ड में एक बढ़िया कंट्रीब्यूशन, आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन हमारे साधु संतों ने दिया है। हमारे इंडिया के जो सेजिस्ट थे उन्होंने दिया है। बहुत ही गर्व की बात है भाई ये कि इंडिया ने नॉट ओनली ये सारे फील्ड में बल्कि literature, art, religion, education, philosophy, ये सारी चीजों में भी बढ़िया कंट्रीब्यूशन किया है। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि भी हमारे इंडिया ने साइंस और टेक्नोलॉजी में बहुत ही ज्यादा कंट्रीब्यूशन दिया है। ओके, मॉडर्न एज मतलब अभी के जमाने में जो हमने रिसर्च किया है उस पे से पता चला है कि इंडिया का साइंटिफिक एटीट्यूड जो था उसके साथ साथ एक रिलीजियस आउटलुक था। तो मतलब एक रिलीजियन बेस्ड वो साइंटिफिक एटीट्यूड था।
अब हम बात करते हैं मेटलर्जी की। हाँ, आपने सही सुना, मेटलर्जी, मेटल, ठीक है। तो एंशिएंट एज से इंडिया के जो लोग हैं, ठीक है, वो मेटलर्जी अपने प्रैक्टिकल लाइफ में यूज करते हैं और हमारे इंडिया ने बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी प्रोग्रेस किया है मेटलर्जी में। एक इंडस वैली सिविलाइजेशन का जब डिस्कवरी हुआ, ठीक है, तब वहाँ पे एक मेटल का आइडल मिला था, मेटल की एक आइडल मूर्ति जैसा मिला था फीमेल डांसर का। तो एक बढ़िया एग्जाम्पल है भाई, ठीक है, कि हमने एंशिएंट इंडिया में इंडस वैली सिविलाइजेशन के समय पे मेटल का यूज होता था, वो समय पे भी मेटल यूज किए जाते थे। लेटर कुशन डायनास्टी जब यहाँ पे राज करती थी, वो समय पे बुद्ध के स्टैच्यूज मिले हैं मेटल के, ठीक है, तो कहाँ पे मिले थे? तक्षशिला में। तो हमने ये तक्षशिला की बात करी थी और तक्षशिला, वल्लभी, ये सारी चीजों का हमने बात किया था, यूनिवर्सिटी थी पहले। तो तक्षशिला वहाँ पे कुशन पीरियड के समय पे बुद्धा के स्टैच्यूज मिले थे। चोला डायनास्टी के राज में मेटल के आइडल्स कई सारे देखने को मिले थे साउथ इंडिया में। नटराज का स्टैच्यू बहुत ही फेमस है, ठीक है, आपको मैंने पहले ही, हम एक दो बार बात कर चुके हैं नटराज के स्टैचू की। हमने जब डांस बताया था तो वहाँ पे नटराज का एक स्टैचू वहाँ पे रखा होता है, एक इमेज था नटराज के स्टैचू का। तो वो जो नटराज का स्टैचू है वो भी एक बहुत ही बढ़िया स्कल्पचर है और मेटल से बना हुआ स्कल्पचर है, वो चेन्नई के म्यूजियम में रखा हुआ है अभी। एक और वेल नोन मेटल आइडल है जिसमें राम द आर्चर उसका है। तो मैं आपको बताता हूं राम द आर्चर का मेटल आइडल का फोटो आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। देखिए राम द आर्चर का ये मेटल का जो पूरा आ, बना हुआ है, अरे ये क्या हो गया, देखिए राम द आर्चर का ये मेटल का जो बना हुआ है आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये है एक फोटो जो राम भगवान का है, ठीक है, आर्चरी कर रहे हैं, उसका मेटल आइडल है। चलिए आते हैं वापस टेक्स्ट बुक पे और बात करते हैं हमारे जो आगे हैं उसकी बात करते हैं। इसको मैं बंद कर देता हूं और टेक्स्ट बुक पे आ जाते हैं। चलिए आगे टेक्स्ट बुक पे। तो ये राम द आर्चर का जो मेटल का आइडल था वो बहुत ही फेमस था, ठीक है, आ, वो म्यूजियम में देखा जा सकता है। गॉड और गॉडेसेस के आर्टिस्टिक स्टैच्यूज बने हुए हैं, बर्ड्स, एनिमल्स, ठीक है, ये सारी चीजों के मेटल स्टैच्यूज बने हुए हैं। और बीटल नट कटर्स, पहले के जमाने में ना सोपारी को कट करने के लिए, सोपारी जो गोल आती है उसको कट करने के लिए एक मेटल कटर्स यूज करते थे, ठीक है, शायद आपने देखा भी होगा। तो मेटल कटर जो है वो भी एक मेटालिक आर्ट का बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल होता है। तो वो मेटल, वो बीटल नट कटर्स जो थे, ठीक है, उसके ऊपर बढ़िया आर्टिस्टिक वर्क किया जाता था मेटल का, ठीक है, तो वो एक बेस्ट एग्जाम्पल है। तो ये सारी चीजों का हम बात करें तो मेटलर्जी में बहुत ही बड़ा हमारा रोल है। बहुत ही पहले के जमाने से, इंडस वैली सिविलाइजेशन के जमाने से हमारे यहाँ पे मेटल यूज होता था।
ओके, चलिए अब बात करते हैं हम केमिस्ट्री की, जिसको अल्केमिकल लोर भी बोलते हैं। अल्केमिकल लोर एक साइंटिफिक नेम है केमिस्ट्री का, ठीक है। तो केमिस्ट्री जो है वो एक एक्सपेरिमेंटल साइंस है, वो तो आप सबको मालूम ही है, ठीक है। साइंस जो है वो मिनरल्स, प्लांट्स, एग्रीकल्चर के सीड्स के लिए, मेटल्स को इकट्ठा करने के लिए, उसमें चेंज करने के लिए ये केमिस्ट्री यूज किया जाता है, ठीक है। मेडिसिन बनाने के लिए भी ये केमिस्ट्री यूज किया जाता है। अब हमारी इंडिया की बात करें तो नालंदा यूनिवर्सिटी में जो बुद्धिस्ट थे आचार्य नागार्जुन, ठीक है, वो आचार्य थे केमिस्ट्री के। Acharya Nagarjuna, a learned Buddhist of Nalanda University, is known as Acharya in the field of chemistry. तो भाई केमिस्ट्री के फील्ड में ये जो आचार्य नागार्जुन है, उन्होंने ऐसी बुक्स जैसे रस रत्नाकर और आरोग्य मंजरी, ऐसी बुक्स में उन्होंने कई सारी चीजों का उल्लेख किया है, दर्शाया है ये सारी चीजों को। आ, वो जो है वो केमिस्ट्री का यूज हर्बल मेडिसिन के लिए यूज करते थे। तो आचार्य नागार्जुन एलोपैथी का यूज करते थे। एलोपैथी तो आपको पता है ना, केमिकल से दवा बनाना, ठीक है। तो एलोपैथी का यूज करते हैं हर्बल मेडिसिन के साथ साथ। ऐसा माना जाता है कि मर्क्यूरी ऐश, ठीक है, वो एक मेडिसिन की तरह से जो यूज करना था वो उन्होंने शुरू किया था। मर्क्यूरी ऐश का यूज एक मेडिसिन की तरह से उन्होंने शुरू किया था यूज करना। नालंदा यूनिवर्सिटी जो है वो केमिस्ट्री के लिए बहुत जानी जाती थी, ठीक है, और अपनी खुद की स्कूल ऑफ केमिस्ट्री थी उनकी, और उनको वहां पे एक फर्नेस दिया जाता था, भट्टी दी जाती थी जहां पे वो स्टडी और रिसर्च कर सकें, ठीक है। आप देख सकते हैं पिक्चर में यहाँ पे हमको आचार्य नागार्जुन का एक छोटा सा पिक्चर दिखाया गया है। ये रहा आचार्य नागार्जुन का एक छोटा सा पिक्चर है, और नीचे जो केमिस्ट्री के इक्विपमेंट्स हैं कुछ, वो यहाँ पे हमको दिखाए गए हैं। ओके, तो थोड़ा डिस्क्रिप्शन में रस, उपरस, दस टाइप के पॉइजन, अलग अलग टाइप के सॉल्ट, अलग अलग टाइप के मिनरल के एशेस, ये सारी चीजें जो है वो ये बुक्स में और आचार्य नागार्जुन के टाइम पे देखे जाते थे, ठीक है। <clears throat> रस क्या होता है, उपरस क्या होता है, रस में से कोई और रस बनता है, मतलब केमिस्ट्री में आपको पता चल जाएगा वो तो। The copper statues of Buddha, ठीक है, बुद्ध का जो कॉपर स्टैचूज है वो एक एक्सपर्ट नॉलेज है, एक्सपर्ट स्किल है, मतलब कॉपर का जो मेटल बनाने की बात है तो वो समय पे कॉपर का मेटल बनाना मिक्स करना पड़ता है ना दो मेटल्स को एक मेटल बनाने के लिए। तो केमिस्ट्री के फील्ड में एक बहुत ही बड़ा बढ़िया नॉलेज है और स्किल हमको बताता है ये बुद्ध का कॉपर का स्टैच्यू। ये कॉपर, एक कॉपर का स्टैच्यू जो सुल्तानगंज बिहार में है, बिहार में है भागलपुर डिस्ट्रिक्ट, और वहां पे सुल्तानगंज है, वहां पे एक कॉपर स्टैच्यू मिला था बुद्ध का जो साढ़े सात फीट हाई था और एक टन वजनी था, ठीक है, साढ़े सात फीट ऊंचा था और एक टन वजनी था। तो ये हमको बहुत ही बढ़िया, साढ़े सात फीट ऊंचा मतलब बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया बनाया है, एक टन वजन का कॉपर स्टैचू बनाया था।
ओके, नालंदा यूनिवर्सिटी में जो बुद्ध का स्टैचू है वो 18 फीट ऊंचा है, ठीक है। तो एक हमने बुद्ध का स्टैचू देखा बिहार वाला, सुल्तानगंज वाला, जो साढ़े सात फीट ऊंचा था और एक टन वजनी था। एक और स्टैचू जो है वो नालंदा यूनिवर्सिटी में है और वो 18 फीट ऊंचा है, ठीक है। अब आयरन पिलर, आपको पता है विजय स्तंभ जो चंद्रगुप्त टू ने बना, बनाया था, विजय स्तंभ आप देख सकते हैं यहाँ पे पिक्चर में विजय स्तंभ है, तो वो सात टन वजनी था और 24 फीट ऊंचा था, ठीक है। विजय स्तंभ बनाया था और ये भी एक बढ़िया एग्जांपल है, आयरन पिलर बनाया था। भले ही सेंचुरियां बीत गई चंद्रगुप्त टू को, ठीक है, भले ही वो समय बहुत लंबा बीत गया, वो पिलर में अभी भी कोरोड नहीं हुआ है। कोरोड मतलब काट नहीं लगा है, ठीक है, काट लग जाता है ना आयरन पे, तो अभी तक कोरोड नहीं हुआ है। ये बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल है भाई, अल्केमिकल लोर का, केमिस्ट्री का एग्जाम्पल है। तो केमिस्ट्री में हमने बहुत सारी चीजों की बात की। एक बात की हमने आचार्य नागार्जुन की, जो नालंदा यूनिवर्सिटी में फील्ड ऑफ केमिस्ट्री में आचार्य थे, ठीक है। उन्होंने बुक्स लिखी थी रस रत्नाकर और आरोग्य मंजरी। उन्होंने बताया था कि भी एलोपैथी के साथ साथ हर्बल मेडिसिन, हर्बल मेडिसिन के साथ साथ एलोपैथी यूज करनी चाहिए। उन्होंने मर्क्यूरी ऐश ढूंढा था एक मेडिसिन के रूप में। और नालंदा यूनिवर्सिटी में एक स्कूल ऑफ केमिस्ट्री है, फर्नेस है, भट्टी है स्टडी और रिसर्च के लिए। फिर हमने बात की थी बुद्ध के कॉपर स्टैचू की। फिर हमने एक और बुद्ध के कॉपर स्टैचू की बात की जो बिहार में था, साढ़े सात फुट लंबा, एक टन वजनी। एक और बुद्ध के स्टैचू की बात की जो नालंदा यूनिवर्सिटी में था, अठारह फुट ऊंचा। एक आयरन पिलर की बात की जो चंद्रगुप्त टू ने बनाया था, ठीक है, 24 फीट ऊंचा था वो, विजय स्तंभ उसका नाम था, वो अभी भी कोरोड नहीं हुआ है, ठीक है। तो ये केमिस्ट्री के एग्जाम्पल्स हमको देख रहे हैं कि भाई ये हमारा हेरिटेज है, कितना बढ़िया केमिस्ट्री का काम पहले होता था। <clears throat> ओके, चलिए अब हम बात करते हैं मेडिसिन और सर्जरी की, science of medicine and surgery. भाई इंडिया ने मेडिसिन और सर्जरी में बहुत ही बढ़िया अचीवमेंट किया है। एंशिएंट समय से महर्षि चरक, महर्षि सुश्रुत और वाग्भट, ये जो तीन नाम है वो बहुत इंपॉर्टेंट नाम है भाई हमारे मेडिसिन और सर्जरी में, ठीक है। और इन्होंने यहाँ पे मेडिसिन का साइंस जो है, सर्जरी जो है वो शुरू किया था, रिसर्च किया था उन्होंने, और बहुत ही बढ़िया, अ, एक मुकाम पे लेके गए थे हमारे इंडिया के एंशिएंट साइंस को और सर्जरी को। भाई हमको जो फोटो दिया गया है यहाँ पे वो है महर्षि चरक का। आप देख सकते हैं यहाँ पे बाउल रखा हुआ है, बाउल से आपको पता चलेगा कि वो मेडिसिनल हर्ब्स बनाने की बात कर रहे हैं। यहाँ पे पेड़ों के पत्ते वत्ते हैं, ठीक है, डालियां हैं, आप देख सकते हैं। तो महर्षि चरक जो है वो यहाँ पे हमको ये बता रहे हैं कि वो मेडिसिनल हर्ब्स कैसे यूज करना है। तो Maharshi Charak has written a book Charak Samhita in which he has mentioned over 2000 medicinal herbs.
तो चरक संहिता उन्होंने बुक लिखी थी, उनके नाम से ही है तो आपको पता चल जाएगा, चरक संहिता, ठीक है। और उसमें 2000 मेडिसिनल हर्ब्स वहाँ पे मेंशन किए हैं। मेडिसिनल हर्ब्स मतलब ऐसे पेड़ पौधे पत्ते, ठीक है, ऐसी चीजें नेचर की जो हम मेडिसिन के तरह यूज करेंगे। अब हम बात करते हैं महर्षि सुश्रुत की, तो उन्होंने बुक लिखी थी सुश्रुत संहिता, ठीक है। सुश्रुत संहिता नाम से ही है, देखिए अब अपने नाम से ही लिखा है सुश्रुत संहिता, वो महर्षि चरक की चरक संहिता, महर्षि सुश्रुत की सुश्रुत संहिता। महर्षि सुश्रुत की जो बुक थी सुश्रुत संहिता, उसमें ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में लिखा है जो सर्जरी में यूज करते हैं, सर्जरी में यूज होते हैं, ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में लिखा है। तो यहाँ पे एक महर्षि सुश्रुत की एक इमेज दी गई है आपको, जो भाई एक सर्जरी कर रहे हैं और उनके हाथ में एक इंस्ट्रूमेंट है, वहाँ पे थोड़ा कुछ कॉटन रखा हुआ है, वहाँ पे पीछे तीन चार इंस्ट्रूमेंट रखे हुए हैं, ठीक है, आपके टेक्स्ट बुक में वो दिख जाएँगे। तो महर्षि सुश्रुत जो है वो ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स जैसे जो सर्जरी में यूज करने हैं वो हमको बता रहे हैं। भाई ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स ऐसे शार्प होते कि वो एक बाल को दो डिवाइड में काट देते, मतलब एक हम बाल तोड़ दें, उसको बाल ले ले, उसको दो पीस में कट कर दे, ऐसे धारदार इंस्ट्रूमेंट मेंशन किए गए हैं। वाग्भट जो है, अब हम वाग्भट की बात करते हैं, तो वाग्भट जो है उन्होंने वाग्भट संहिता लिखा था, वो भी एक इंपॉर्टेंट वर्क है, ठीक है। तो यहाँ पे हमको वाग्भट संहिता के लिए कुछ ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं दी है, अगर आपको लेनी है तो आप इंटरनेट पर सर्च कर सकते हैं वाग्भट संहिता पे। वाग्भट संहिता पे इतना ही याद रखना कि भी एक बुक थी वाग्भट संहिता, बहुत इंपॉर्टेंट वर्क थी हमारे साइंस और सर्जरी में, मेडिसिन और सर्जरी में। ओके, <clears throat> चरक संहिता, सुश्रुत संहिता, वाग्भट संहिता, ये सारे डॉक्टरों के लिए बहुत ही यूजफुल है। देखो हिंदू हर्बल साइंस, हमारा जो हर्बल साइंस है, ठीक है, एंशिएंट समय पे जो ढूंढा गया था, उसमें बहुत सारे मिनरल्स, बहुत सारे मेडिसिन जो प्लांट्स और एनिमल्स से लिए जाते हैं, ठीक है, उसके बारे में हमको बताया गया है हमारे साइंस में, हिंदू हर्बल साइंस में। इसमें एकदम डिटेल्ड और कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेसेस मेंशन किए हुए हैं कि भाई कैसे मेडिसिन बनाना है, उनके क्लासिफिकेशन मेंशन किए हुए हैं, इनको यूज मेंशन किए हुए हैं। वो लोग पहले के जमाने में बोल शेप्ड बैंडेज से, बोल शेप्ड बैंडेज होता होगा, बोल शेप्ड बैंडेज से वो ब्लड सर्कुलेशन रोकने में कामयाब हो गए थे, ठीक है। और वो सर्जरी कर पाते थे एब्डोमेन में, kidney, cataract, hernia, stone, piles, bladder, ठीक है, वो ये सारी चीजों में वो ऑपरेट कर पाते थे, ऑपरेशन कर पाते थे, एब्डोमेन, किडनी, कैटरेक्ट, मोतियों का, ठीक है, स्टोन, पाइल्स, ब्लैडर, ये सारी चीजों का तो वो ऑपरेशन कर सकते थे। और वो ब्रोकन बोन्स को प्रॉपर जगह पे रख सकते थे, ठीक है, मतलब ब्रोकन बोन्स को जोड़ सकते थे, डिस्प्लेस्ड बोन्स हैं तो उसकी जगह ठीक कर सकते थे।
या कोई चीज बॉडी में घुस गई है, या कोई चीज लग गई है, या भाला वाला लग गया है, ठीक है, भाला घुस गया है, तो उसको कैसे प्रॉपर करना है, उसको कैसे निकालना है, तो ये सारी चीजों को वो ऑपरेट कर पाते थे। फिर कोई डिजीज हो गया तो उसके सिम्टम्स को रिकॉग्नाइज करके वो डिजीज को डायग्नोसिस करके, रिकॉग्नाइज करना मतलब पहचानना कि कौन सा डिजीज है, ठीक है, फिर वो डिजीज का आ, सब ट्रीटमेंट ट्रीटमेंट करना, वो सारी चीजों उनको आता था। वो लोग डिजीज से रिकवर होने के बाद डाइटरी डायरेक्शंस भी देते थे कि भाई आपको क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, वो सारी चीजों का इंफॉर्मेशन वो प्रोवाइड करते थे। चले, तो ये हमने बात की ये इंपॉर्टेंट ऑपरेशंस और ये डॉक्टरों की। They had knowledge of plastic surgery as well, तो वो लोग प्लास्टिक सर्जरी भी जानते थे, ठीक है, और मतलब उसमें क्या होता था, as well as joining nose and ears, तो कान और नाक जोड़ना, ठीक है, वो भी वो लोग जानते थे, प्लास्टिक सर्जरी भी जानते थे। भाई देखो कितना एंशिएंट समय था और फिर भी वो प्लास्टिक सर्जरी जानते थे, बताइए। उन्होंने अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाने का काम बहुत ही इंटरेस्ट से किया। They showed a keen interest in teaching students. और ये सारी मेथड जो सर्जरी की मेथड है, डेड बॉडी पे सर्जरी करना, वैक्स स्टैचू पे सर्जरी करना, ये सारी चीजों से वो अपने स्टूडेंट्स को सिखाते थे। जब डिलीवरी होती है, जब लेडी की कोई डिलीवरी करनी होती है बच्चे की, तो वो डिलीवरी के समय पे रिस्की ऑपरेशंस करने होते हैं, तो वो सिखाते थे, ठीक है। वो लोग एक्सपर्ट गायनेकोलॉजिस्ट होते थे और पीडियाट्रिशियन होते थे, ठीक है। वुमन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के डॉक्टर्स एक्सपर्ट होते थे और पीडियाट्रिक पीडियाट्रिशियन मतलब छोटे बच्चों के बहुत ही बढ़िया डॉक्टर्स होते थे। ओके, चलिए अब बात करते हैं हम वेटरनरी साइंस की। तो थोड़े कुछ बुक्स लिखे हुए हैं यहाँ पे, हमको डिटेल्स दी गई हैं कि भाई <clears throat> हस्ती आयुर्वेदा है, शलिहोत्र है, अश्वशास्त्र है, तो ये सारे जो बुक हैं वो एलिफेंट मतलब हस्ती आयुर्वेदा, तो ऐसे डिजीजेस जो हॉर्सेस के रिलेटेड हैं तो उस पर अश्वशास्त्र लिखा जाता था। एलिफेंट के ऊपर कई अगर कुछ प्रॉब्लम है तो हस्ती आयुर्वेदा लिखा जाता था, ठीक है। और शलिहोत्र भी हमको एक बुक का नाम दिया है, तो वो ये इंपॉर्टेंट बुक्स थी जो हमारे लिए वेटरनरी साइंस में एक हेरिटेज के रूप में बताई गई हैं। वाग्भट जो है उन्होंने अष्टांग हृदय लिखी थी, ठीक है, अष्टांग हृदय, और बहुत ही ज्यादा उसके अंदर डिटेल में डायग्नोसिस के बारे में लिखा गया था कैसे आप डिजीज को डायग्नोस कर सकते हैं, कैसे आप डिजीज को पता कर सकते हैं कौन सा डिजीज कौन सा है, ये सिम्टम कौन सा है। तो वाग्भट जो है उन्होंने अष्टांग हृदय तो लिखी ही थी, उसके साथ साथ वाग्भट संहिता भी लिखी थी, तो ये आपको याद रखना है।
ओके, अब हम बात करते हैं आपके फेवरेट सब्जेक्ट मैथमेटिक्स की। क्या फेवरेट नहीं है क्या? फेवरेट होना चाहिए कि नहीं? मुझे नहीं पता, आपका होगा नहीं होगा। मैथमेटिक्स की बात करते हैं हम। भाई मैथमेटिकल डिस्कवरीज जो हम इंडिया की बात करें तो भाई हमारे इंडिया ने बहुत सारी चीजों के गिफ्ट पूरे वर्ल्ड को दी है, ठीक है। अ, जैसे कि जीरो, डेसिमल सिस्टम, एल्जेब्रा, बोध ज्ञान, ज्योमेट्री, एरिथमेटिक। हम तो बोल सकते हैं पूरा एरिथमेटिक, ज्योमेट्री, एल्जेब्रा सब इंडिया ने ही दिया है, ठीक है। आर्यभट्ट ने जीरो डिस्कवर किया था। फिर फिगर के बाद, नंबर के बाद जीरो लिखने की ये जो प्रोसेस है वो गृत्समद ने दी थी, ठीक है। आर्यभट्ट ने जीरो तो ढूंढ लिया, लेकिन उसको यूज कैसे करें भाई? फिगर्स के पीछे यूज करने की जो प्रोसेस है वो हमको गृत्समद ने सिखाई थी। गृत्समद नाम का एक, एक साधु थे, ठीक है, उन्होंने जीरो को फिगर्स के पीछे लिखना सिखाया था। एंशिएंट मैथमेटिशियंस, उन्होंने नाम डिसाइड कर दिए थे एक के बाद 53 जीरोस तक, कितने तक? 53 जीरोस तक नाम दे दिए गए। जैसे हम, हम बोलते हैं ना, जैसे हिंदी में हम बोलते हैं एक, फिर वन जीरो को क्या बोलते हैं? दस, वन जीरो जीरो को सौ, वन जीरो जीरो को हजार, फिर दस हजार, फिर एक लाख, फिर दस लाख, फिर एक करोड़, फिर दस करोड़, फिर सौ करोड़, फिर आगे क्या आता है पता है? अरब, खरब, वो जो भी है, वो जो जितना भी खरब तक मुझे मालूम है, उसके आगे मुझे मालूम नहीं है। लेकिन हमारे एंशिएंट इंडियन मैथमेटिशियंस ने एक के बाद 53 जीरोस तक नाम डिसाइड कर दिया था, ठीक है। तो ये आप सर्च कर सकते हैं ऑनलाइन, आपको मिल जाएगा। 53 जीरोस तक सारे नाम लिखे गए हैं। डेसिमल सिस्टम बनाया था इंस्ट्रूमेंट्स को मेजर करने के लिए, वे करने के लिए, <clears throat> ठीक है। और इसके जो रिमेन्स हैं, बची कुची चीजें हैं, वो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में हमको फाइंड आउट मिले थे, मतलब वहां पे हमने ढूंढे थे, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में मिले गए हैं। हमने कहा ढूंढे थे? जिसने ढूंढे थे वहां पे मिले गए थे हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के इंस्ट्रूमेंट्स वहां पे, जिसमें डेसिमल सिस्टम को आपको दिखाया गया है मेजर करने के लिए। भाई मतलब हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के समय में भी डेसिमल सिस्टम यूज होता था। भास्कराचार्य, उन्होंने बुक्स लिखी थी लीलावती गणित और बीज गणित, ठीक है, 1150 एडी में। तो ये आपको याद रखना है कि भास्कराचार्य जो है उन्होंने लीलावती गणित और बीज गणित ये दो बुक लिखी थी, मतलब ऐसी दो बुक जो थी वो गणित के बेस पे थी, मैथमेटिक्स, ठीक है, 1150 एडी पे लिखी थी। और उन्होंने साइंस डिस्कवर किए थे एडिशन और सब्सट्रैक्शन के। तो भास्कराचार्य का भाई ये जो कंट्रीब्यूशन है वो बढ़िया है, अभी भी आप यूज करते हैं, यस और नो?
ओके, ब्रह्मगुप्त जो है उन्होंने टाइप्स ऑफ इक्वेशंस बताए थे भाई। टाइप्स ऑफ इक्वेशंस जो आप अभी पढ़ते हैं आपके बुक के अंदर इक्वेशन के टाइप्स, तो ब्रह्मगुप्त ने हमको टाइप्स ऑफ इंट्रोडक्शन, अ, इक्वेशन से इंट्रोड्यूस किया था। बोध ज्ञान जो है उन्होंने थियरम, ट्रायंगल पॉलिसी उन्होंने डिस्कवर किया था। आप स्तंभ जो है उन्होंने यज्ञ वेदीस के मेजरमेंट डिसाइड किए थे। यज्ञ वेदी जो यज्ञ वेदा होते हैं, यज्ञ का साइज और वो पूरा जो सेटअप होता है वहां का जो साइज होता है, वो सारी चीजों का मेजरमेंट आप स्तंभ ने दिया था। ठीक है, यज्ञ में यूज करते हैं ना वो जो सारी चीजों में। शुल्ब सूत्र ये हमको दिया था। आप स्तंभ ने एक बुक लिखी थी शुल्ब सूत्र 1800 बीसी में, और उसमें यज्ञ में यूज किए गए सेक्रिफिशियल पिट्स, गड्ढे, वो जो हम बनाते हैं ना यज्ञ करते वक्त, उसका मेजरमेंट डिसाइड करने के लिए शुल्ब सूत्र बुक के अंदर बताया था आप स्तंभ ने। तो भाई उसके अंदर, अ, प्रिंसिपल्स के एनालिसिस भी हैं। आर्यभट्ट जो है उन्होंने पाई की वैल्यू मेंशन की थी twenty twenty two by seven, three point one four उनकी बुक में आर्यभट्टियम। अभी देखो आर्यभट्ट के बारे में हमने शुरुआत में बात की थी, तो आर्यभट्ट ने जीरो डिस्कवर किया था, ठीक है, और उन्होंने एक बुक भी लिखी थी जिसका नाम था आर्यभट्टियम, जिसमें उन्होंने पाई की वैल्यू भी मेंशन की गई है। ठीक है, उन्होंने ये भी बताया था कि पाई जो है वो सरकमफरेंस और डायमीटर ऑफ सर्कल से कांस्टेंट कुछ रहता है। ठीक है, he also propounded that pi is constant to show that the ratio of circumference and dia-, diameter of circle. Okay, circum और डायमीटर ऑफ सर्कल गिनने के लिए, रेशियो गिनने के लिए पाई जो है वो कांस्टेंट रहता है, वो हमको आर्यभट्टियम ने बताया था। अब ज्यादा मैं मैथ्स में डिटेल नहीं जाऊंगा, मुझे मैथ्स पसंद है वैसे तो है लेकिन नहीं है। Multiplication, addition, subtraction, square root और क्यूब रूट, ठीक है, ये सारी एक्सेट्रा, ये सारी चीजें अष्टांग मेथड आर्यभट्ट ने बताई थी। आर्यभट्ट ने ही अष्ट-, अष्टांग मेथड जो है वो हमको बताई थी। तो multiplication, addition, subtraction, square root, cube root, ये सारी चीजें हमको आर्यभट्ट ने सिखाई हैं। आर्यभट्ट जो है वो फादर ऑफ मैथमेटिक्स माने जाते हैं। ठीक है, उन्होंने और बुक्स भी लिखी हैं, दस गीटिका, आर्यभट्टियम, मतलब दो बुक्स, टोटल दो बुक्स लिखी थी, दस गीटिका और आर्यभट्टियम। हमको यहाँ पे जो मेंशन की गई है वो तीन है टोटल, एक दस गीटिका, आर्यभट्टियम और आर्य सिद्धांत। लेकिन मैथ्स के हम बात करें तो दस गीटिका और आर्यभट्टियम है, और आर्य सिद्धांत जो है उसमें थोड़ा एस्ट्रोनॉमी डाला हुआ है उन्होंने। He found the solution of fundamentals of mathematics, that is arithmetic and geometry. तो मैथमेटिक्स के जो फंडामेंटल्स हैं, ठीक है, जिसपे आप अरिथमेटिक गिनते हैं, ज्योमेट्री गिनते हैं, वो सारी चीजें आर्यभट्ट ने मेंशन की थी। इसके अलावा, अ, कई सारे और एस्पेक्ट्स, कई सारी और चीजें, कई सारे और स्कॉलर्स ने अपनी बुक्स में मेंशन की थी। उसके साथ साथ है बोध ज्ञान, आपस्तंभ, कात्यायन, भास्कराचार्य, ब्रह्मगुप्त, ये सारे लोग जो है वो बहुत ही बढ़िया बढ़िया स्कॉलर्स हैं जिस, जिन्होंने आपको सिखाए हैं ये सारी चीजें मैथ्स की।
ओके, चलिए अब कुछ नाम है हमारे पास दूसरे साइंसेस के बारे में। प्रजनन शास्त्र जो है वो लिखी है ब्रव्य, ब्रह्म ब्रव्य पंचाल ने, ठीक है। चिकित्सा संग्रह जो लिखी है वो चक्रपाणि दत्ता ने लिखी है। कामसूत्र जो है वो वत्स्यायन ने लिखी है। वृक्ष आयुर्वेद जो है वो महर्षि पराशर ने लिखी है। योग शास्त्र जो है वो महर्षि पतंजलि ने लिखी है। और यंत्र सर्वस्व उन्होंने महर्षि भारद्वाज ने लिखा है। शाक मुनि ने लिखा है कल ज्ञान, काल ज्ञान, ठीक है। तो ये आपको खाली नाम याद रखना है कि भाई ये जो बुक है वो ये सारे इंसानों ने लिखी है। ओके, चलिए अब एस्ट्रोनॉमी और एस्ट्रोलॉजी की हम बात नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे और हमारा नेक्स्ट लेक्चर में चैप्टर खत्म हो जाएगा और इसके क्वेश्चन आंसर भी हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। एस्ट्रोनॉमी और एस्ट्रोलॉजी नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। एक बार रीड कर लीजिएगा चैप्टर, बढ़िया मजा आया होगा, शायद आपको मजा आया होगा, कंटाला होगा, आप पे डिपेंड करता है। लेकिन एक बार और मैं आपको बता दूं, ये चैप्टर रीड कर लीजिएगा, याद रह जाएगा 70-80% आज के आज ही, ठीक है। एस्ट्रोनॉमी और एस्ट्रोलॉजी से हम नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे। Bye bye.